नमस्कार, मैं हिमांशी और स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम The Pamphlet पर्दाफाश में। चलिए फेक न्यूज के पैडलर्स का पर्दाफाश शुरू करते हैं fact check नंबर पांच के साथ। ईवीएम और सीबीआई ईडी को लेकर सोशल मीडिया पर फेक न्यूज का अंबार लगा हुआ है। इस फेक न्यूज का पर्दाफाश करने के लिए पीआईबी ने स्वयं fact check किया है। पीआईबी ने fact check करते हुए बताया है कि अब बोलेगा भारत नामक यूट्यूब चैनल ईवीएम, ईसीआई और सीबीआई को लेकर फेक दावा कर रहा है। पीआईबी ने एक्स पर लिखा कि अब बोलेगा भारत नाम का एक यूट्यूब चैनल, इस चैनल के एक दशमलव सात नौ लाख से अधिक सब्सक्राइबर्स हैं और अब तक तीन करोड़ से अधिक बार देखा गया है। इस चैनल पर ईवीएम, ईसीआई, सीबीआई और ईडी से संबंधित फेक न्यूज प्रसारित की जा रही है। चैनल पर एक वीडियो में दावा किया गया है कि प्रधानमंत्री ने ईवीएम पर प्रतिबंध के खिलाफ धमकी भरा बयान दिया है। पीआईबी ने बताया कि ये दावा झूठा है। पीएम की ओर से ऐसा कोई बयान नहीं दिया गया है। इसके अलावा भी चैनल पर सीजेआई, प्रधानमंत्री मोदी और चुनावी बातों को लेकर फेक जानकारी उपलब्ध कराई जा रही है, जिसका पीआईबी ने सोशल मीडिया पर थ्रेड बनाकर fact check किया है। खैर, आगे बढ़ते हैं fact check नंबर चार की ओर। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में सत्रह दिनों से सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों को सुरक्षित बचा लिया गया है। अब रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद दावा किया जा रहा है कि सुरंग से इकतालीस मजदूरों के बाहर आने के बाद उत्तराखंड के सीएम pushkar singh dhami ने हल्द्वानी में रोड शो किया। हालांकि जांच में पता चला कि ये रोड शो का मजदूरों के रेस्क्यू ऑपरेशन से कोई लेना देना नहीं है। एनडीटीवी ने सीएम pushkar singh dhami के रोड शो का वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा, सिलक्यारा सुरंग से इकतालीस श्रमिकों को सुरक्षित निकालने के बाद मुख्यमंत्री pushkar singh dhami ने हल्द्वानी में रोड शो किया। श्रीनिवास बीवी से लेकर आदतन फेक न्यूज पेडलर साइमा ने इस फेक न्यूज को प्रसारित किया। हालांकि वास्तविकता ये है कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री pushkar singh dhami ने सुरंग से इकतालीस मजदूरों के सुरक्षित बाहर निकलने की खुशी में रोड शो का आयोजन नहीं किया था। मुख्यमंत्री धामी ईजा बैनी महोत्सव में हिस्सा लेने के लिए हल्द्वानी पहुंचे थे और उन्होंने कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया था। सीएम धामी का ये कार्यक्रम पूर्व नियोजित था। इस संबंध में अमर उजाला ने आठ दिन पहले खबर प्रकाशित की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं fact check नंबर तीन की ओर। लगातार हार झेल रही कांग्रेस अब जीत के लिए इतनी उतावली हो रही है कि लगातार फेक चुनावी पोल जारी कर रही है। चुनाव परिणामों की भविष्यवाणी करने वाली नकली इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी रिपोर्ट और एनडीटीवी का सर्वेक्षण प्रसारित करने के बाद कांग्रेस ने तेलंगाना चुनावी पोल को लेकर फेक न्यूज फैलाई है। टीवी नाइन नेटवर्क का एक और ग्राफिक कांग्रेस और उसके समर्थकों द्वारा प्रसारित किया जा रहा है। इस ग्राफिक में दावा किया जा रहा है कि टीवी नाइन नेटवर्क ने तेलंगाना के लिए सट्टा बाजार की भविष्यवाणियों का सारांश जारी किया है, जो पुष्टि करता है कि कांग्रेस सड़सठ सीटें जीत रही है। हालांकि वास्तविकता ये है कि टीवी नाइन नेटवर्क ने तेलंगाना के लिए सट्टा बाजार की भविष्यवाणियों का सारांश जैसा कोई लेख प्रकाशित नहीं किया। इसके साथ ही मीडिया नेटवर्क के टीवी नाइन तेलुगु का एक साइट पर एक ट्वीट भी मिला है, जिसमें उन्होंने वायरल दावे को फर्जी बताया है। ट्वीट में कहा गया है, तेलंगाना चुनाव fake news alert, TV nine सट्टा बाजार के नाम पर फर्जी चुनाव पूर्व सर्वेक्षण टीवी नाइन द्वारा नहीं है। कांग्रेस के लिए हमारे पास तो एक ही सलाह है, सब्र रखें, काम किया होगा तो फल जरूर मिलेगा।
तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं fact check नंबर दो की ओर। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख मोहन भागवत का गाय के संदर्भ में दिया गया एक बयान चर्चा में है। सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा है कि मोहन भागवत ने कहा है कि हिंदू ही गाय को कटने के लिए कसाई को भेजते हैं। हालांकि ये दावा अधूरा है और इसे सिर्फ प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए फैलाया जा रहा है। बोलता हिंदुस्तान नामक हैंडल ने एक्स पर मोहन भागवत के इस बयान को पोस्ट करते हुए ये दावा किया है। दरअसल इंडिया टीवी की वेबसाइट पर प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार मोहन भागवत ने ये बयान बांग्लादेश के संदर्भ में दिया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने गाय की दशा पर दुख व्यक्त करते हुए कहा कि कहा जाता है कि बांग्लादेश में सर्वाधिक गाय काटी जाती हैं। उन्होंने सवाल किया कि लेकिन उन्हें वहां भेजता कौन है? फिर उन्होंने खुद ही जवाब भी दिया कि वे हिंदुओं के घरों से ही तो वहां पहुंचती हैं, उन्हें वहां ले जाने वाले कौन हैं? हिंदू ही तो हैं। सभी से गौ सेवा करने का आह्वान करते हुए भागवत ने कहा है कि गाय दुनिया की तमाम समस्याओं का समाधान है। वहीं TV9 bharatvarsh की रिपोर्ट में भी बांग्लादेश का जिक्र है और उन्होंने भी इसी बयान की पुष्टि की है। मोहन भागवत दरअसल गाय की रक्षा का आह्वान कर रहे थे, पर इसे गलत तरीके से पेश करके एजेंडा फैलाया जा रहा है। अब देखते हैं fact check नंबर एक। मोदी सरकार के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए अब फेक न्यूज पैडलर्स ने एनएमसी के लोगों को निशाना बनाया है। कई हैंडल्स फर्जी दावे फैला रहे हैं कि एनएमसी लोगो में किसी राष्ट्र प्रतीक को हिंदू भगवान से बदल दिया गया है। सोशल मीडिया पर यह दावा किया जा रहा है कि भगवान धन्वंतरि की तस्वीर को रंगीन कर दिया गया है, इंडिया को भारत से बदल दिया गया है। गौर करने वाली बात यह है कि भगवान धन्वंतरि की ब्लैक एंड व्हाइट रूपरेखा हमेशा से लोगों का हिस्सा थी। एनएमसी के पुराने दस्तावेजों से भी इसकी पुष्टि होती है। वहीं लोगों में भारत जोड़ना किसी संवैधानिक नियम का उल्लंघन नहीं है। सोशल मीडिया पर भगवान धन्वंतरि की फोटो पर प्रोपेगेंडा फैलाने से पहले एनएमसी के पुराने लोगों को देख सकते हैं, जो हमेशा से ही ब्लैक एंड व्हाइट फोटो के साथ हिंदू डीएटी को दर्शाता आया है। इसमें एकमात्र बदलाव कलर स्कीम को लेकर किया गया है। झूठी खबरों के सहारे कोई चुनाव जीतना चाह रहा है तो कोई विपक्षी दल पर विरोध करना, और हम सिर्फ fact check के साथ पर्दाफाश करना चाह रहे हैं। तो ऐसे ही रिलायबल fact check के लिए बने रहें The Pamphlet के साथ। धन्यवाद।